यह राजीव सिंकल करते हैं और जिस घटना का कलीप बार बार चलाया जा रहा है और जिस खिलाडी के और आप गाल पे हांग मारते हुए वीडियों को दिखाया जा रहा है कि सांसाजज जी बड़ा इस तरह से करते हैं, वो लड़के को उस पहलवान के बारे में जा लीजिए, वो उत्तर प्रदियस का खिलाडी है, और नंदनी नगर जो हाँ जो निता जी जो चलाते हैं, वहां वो खिलाडी है, उस लड़के ने क्या किया था ये जान लीजिए उसने स्टेडियम में इस बात के लिए किया कि मैं उत्तर प्रदेश का खिलाडी हूँ और नंदनी नगर का हूँ इसलिए मुझे इस्पेसल ट्रीटमेंट दिया जा तो उन्हें मंच पे जो एक पिता होता है अपने अनुसासन हीन पुत्र को जो कारे करता हूँ ही करके उसको मारा कि तुम नंदनी नगर के खिलाडी हो तो तुम्हें बी आईपी ट्रीटमेंट मिलेगा जो आदिमी इतना साप पाक करता हो उसके उपर ये आरोप लगे ये साय से पढ़ाना है सीखिए देख नहीं पाया थी विजूल वह कह रही थी बजरंग पुनिया के साधी और फलाने नीजी जीवन में हस्तचेप करते हैं एक पिता अपने बच्चे का नहीं करता है वो देखभाल नहीं करता है जो आदमी हनुमान जी के बाद कुस्ती को ही अपन लेकर यहां पर देखें यहां पर पीस के बड़े खिलाड़ी है आप मेरी बात है आप अपना पक्ष रखिए वो कह रहे हैं कि अध्याख जी और जो कोचेस हैं वो पांच से छे महिला खिलाड़ी के साथ यौन सोशल उन्होंने किया है दर्वाजे खुले रखते थे सामने मैं ओटल के दर्वाजे खुले रखते थे सामने महिला खिलाड़ी है जी लोगों ने कहा नहीं सुन ले हाँ जी अनुजी भाई साथ पहले सुन ले उन्होंने कहा कि लखनव मैं किसी का सुन रहा था कोई बैन कह रही थी महिला पलवान कि लखनव में ही क्यों ट्रायल हो र नहीं कि कोई आया और मिल के चला गया और जो मिलते है और नवाब गंडा का घर भी है और घर में पूरे खुले मिलते किसी से बंद कमरे में नहीं मिलते हैं और बहनों से की प्रतियोगिता तीन होते थे दोजारी ग्यारा बारा में उस चुनाओ जीतने के बाद आते इस तरह के राष्टी प्रतियोगिता हो रहा है ठीक है यही पहलवानों से पूछी जी आनेंदेश्वर जी अब ठीक है आप लोग कह रहे हैं जो कुछती के माफिया हैं वो कौन म पीछे अब भाई साब एक मिनट भाई आप ऐसा है ना जो पैसा दिया जाता है खिलाडियों के लिए एक मिनट सुन लो राजी एक मिनट सांत हो जाओ एक चीज मैं बात बता रहा हूं एक चीज सुनेजिए मैं दो बातों पर ध्यान चाहता हूं कि प्रदान मंतरी और ग्रियों मंतरी इस पर ध्यान दे और खेल मंतरा ले यह टाप टेन में जो पैसा दिया जाता है उसका दुछरे बात क्या नए पहलवानों को भरने का मौका न दिया जाए ने आप जब राष्टी चंपियंशिप में आप भाग लेंगे इंडिविज्वल इवेंट है तो आप जीतेंगे तो आपको ओलम्पिक एसियन और कामन वेल्ट में जाने का मौका भी लेगा ओलम्पिक कामन वेल्ट गेम एसियन गेम में डबलू एफाई का भारती कुष्टी संग का कोई नियम कानून नहीं चलता नियम कानून वर्ड ओलम्पिक संग का चलेगा इंडियन ओलम्पिक का चलेगा उसमें जो ड्रेस कोड है वो ओलम्पिक चार्टर के अनुसार होगा तो क्या बिरेज जी से मेरी बिर्यम पराता है तो क्या वो नियम बदल देंगी क्या कुष्टी संग को बैन करवा देंगी ताकि उलम्पिक में भागना लना चाहे ठीक है अगर मैं बुशार सिंग ने टोकिय उलम्पिक में उनके खिलाब अंसराचन करवाई की तो उसकी दोशी वो खुद है एक बड़ा पहलवान एक नामी पहलवान अगर कोई आरोप लगादे तो इसका मतलब यह नहीं होता है अगर आप अपने बच्चों को पैसे का पाट नहीं सिखाएंगे तो पैसा कमाने के बाद में हो सकता है वो आपको ही बेच दें सावधान फ्रीडम आपको डाउनलोड करें बच्चों को पैसे का पाट कैसे पढ़ाना है सीखिए